नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूँ। और आज का जो हमारा विषय है दोस्तों, वो है प्रार्थना का रहस्य। प्रार्थना मसीह जीवन का सबसे बड़ा हिस्सा है, हमारे जीवन से जुड़ा हुआ। तो आज हम इसी विषय में बात करेंगे कि प्रार्थना क्या चीज़ है और प्रार्थना क्यों करना चाहिए, प्रार्थना किसके लिए करना चाहिए और प्रार्थना करने से क्या फ़ायदा होता है और प्रार्थना के बारे में और बहुत सारी बातें हम सीखेंगे आज। दोस्तों, जो प्रार्थना है ये एक ऐसी बात है, एक ऐसी आज्ञा है, एक ऐसी सूची है जिसे हम परमेश्वर तक पहुंचाते हैं। प्रार्थना एक निवेदन है, प्रार्थना एक लेटर है, प्रार्थना एक मन की एक ऐसी करुणा भरी आवाज़ है। प्रार्थना एक बहुत सुंदर शब्द है जो हम करते हैं। और जब हम प्रार्थना करते हैं तो हम यीशु के नाम से आमीन कहते हैं। और यीशु के नाम से जब आमीन कहते हैं तो यीशु मसीह के नाम से आमीन इसीलिए कहते हैं क्योंकि यीशु मसीह उस प्रार्थना को ले करके परमेश्वर के पास जाता है। हमारे निवेदन और प्रार्थना और हमारे विनती को ले करके परमेश्वर के पास प्रस्तुत करते हैं, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर और हमारे बीच में बिचवई है, वो मध्यस्थ है और उसी के द्वारा ही हम परमेश्वर से बात कर सकते हैं। परमेश्वर ने ये अथॉरिटी दिया है प्रभु यीशु मसीह को, और जो प्रभु यीशु मसीह को अच्छा लगता है वो परमेश्वर को अच्छा लगता है। तो प्रार्थना परमेश्वर नहीं बल्कि प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर के पास पहुंचाते हैं। बहुत सारे लोग दोस्तों प्रार्थना क्यों करते हैं पता है आपको? स्वार्थीपना के लिए, मतलबी होते हैं, सिर्फ अपने लिए प्रार्थना करते हैं, अपने जीवन के लिए प्रार्थना करते रहते हैं एनी टाइम कि हमें रात को मीठी नींद सुलाना, कल का सुबह दिखाना, हमको अच्छा खाना देना, हमको भोजन दिया इसलिए धन्यवाद, हमारे परिवार को अच्छा रखा इसलिए धन्यवाद, फलाना किया ढिकाना किया, ये सभी मतलब ये सभी बातें, मेरा बेटा पास होना चाहिए, मेरी बेटी ये होना चाहिए, pastor साहब ये प्रार्थना करिए आप मेरी बेटी के लिए, आप मेरा बेटे के लिए प्रार्थना करिए, उसके लिए प्रार्थना करिए, मेरे पति के लिए प्रार्थना करिए, हैं, हमको घर मिलना चाहिए, मेरा पति का जॉब मिलना चाहिए, प्रार्थना करिए, हैं, ये सभी बातें मतलब मनुष्य हर समय प्रार्थना इसीलिए करता है, इतना सेल्फिश व्यक्ति है मनुष्य, वो क्या करता है, वो करता है कि मेरे लिए पूरा हो, अपने लिए हो, मेरे लिए हो, मेरे परिवार के लिए हो, मेरे बच्चों के लिए हो, मेरे पति के लिए हो, मेरे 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 सिर्फ करते रहता है और सिर्फ वो पाने की चाह रखता है, सिर्फ पाने की चाह रखता है, कभी कुछ देता नहीं है परमेश्वर को, सिर्फ मांगते रहता है, मांगते रहता है, एक भिखारी की तरह मांगते रहता है परमेश्वर से। लेकिन bible हमें क्या बताती है, bible हमें क्या सिखाती है, bible से हम कैसे जुड़ करके, कैसे सीख करके हम प्रार्थना करते हैं। प्रार्थना कोई रट्टा नहीं है या रट्टा लगाने वाला शब्द नहीं है, प्रार्थना को सीखा नहीं जाता है। प्रार्थना मन से होता है, दिल से होता है, जो आपकी ज़रूरतें रहती है, जो आपकी इच्छा रहती है, आप परमेश्वर के सामने रख देते हैं, वही उसी को प्रार्थना बोलते हैं। जैसे स्कूल में निवेदन और आवेदन पत्र देते हैं प्रिंसिपल के पास, या जो भी सरकारी काम करवाना रहता है, हम आवेदन और निवेदन पत्र देते हैं, उसके बाद एप्लीकेशन पास होता है, देते हैं वहाँ पे। तो वैसे ही ये एक एप्लीकेशन है, ये एक आवेदन, एक निवेदन है, एक लेटर है जो हमारा परमेश्वर के पास जाता है। लेकिन आज हम सीखेंगे, हम प्रार्थना तो बहुत कुछ सीखे हैं अपने जीवन को मांगने के लिए, लेकिन bible हमें क्या बताती है, प्रार्थना हम किसके लिए करें, किसके लिए ना करें, और कैसे करें, और क्यों करें, और कौन-कौन सी बातों के लिए प्रार्थना करें, ये सभी बातें आज हम सीखेंगे इस वीडियो पर। प्रार्थना के विषय में और बताने से पहले एक शब्द मैं और बोलूँगा कि जो हम प्रार्थना करते हैं, प्रभु की प्रार्थना, वो गलत है। कलीसिया में वो प्रार्थना नहीं करना है, वो भी प्रार्थना करने के बाद। वो कोई स्पेशली प्रभु की प्रार्थना या प्रभु ने सिखाया है, ये बहुत अच्छी बात है, ऐसा बोल करके हम प्रार्थना करते हैं, लेकिन ये गलत है। प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया प्रभु की प्रार्थना, और सुसमाचार की पुस्तक में जैसे लिखा है कि उन्होंने इसीलिए सिखाया क्योंकि उन लोगों ने, चेलों ने कहा कि यूहन्ना के चेले तो प्रार्थना करते हैं, प्रभु तू भी हमें प्रार्थना करना सिखा कि हम कैसे प्रार्थना करें। तो उतना समय परमेश्वर का राज्य नहीं आया था और अपने चेलों को उन्होंने सिखाया, हे हमारे पिता तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरी इच्छा पूरी हो, जैसे स्वर्ग में पूरी होती वैसे पृथ्वी पर भी हो, तेरा राज्य आवे। मतलब इस प्रकार से ये सभी चीज को प्रार्थना इसीलिए बोला, उतना समय दिया परमेश्वर ने, प्रभु यीशु मसीह ने लोगों को, चेलों को, कि उतना समय परमेश्वर का राज्य भी नहीं आया था और उन लोगों को सिखाया गया प्रार्थना, बताया गया कि इस तरह से तुम प्रार्थना किया करो। और ये प्रार्थना चेलों के लिए था, बारह प्रेरितों के लिए था, कलीसिया के लिए नहीं था, या आज विश्वासी भाइयों के लिए नहीं है। विश्वासी भाइयों के लिए कौन-कौन सी बातें हैं आज वो हम bible से पढ़ेंगे। तो ये प्रभु की प्रार्थना, प्रार्थना करने के बाद जो कलीसिया में, जो church में लास्ट में फिर से करते हैं, प्रभु की प्रार्थना करें बोल के, प्रभु की कोई प्रार्थना नहीं है, वो तो चेलों की प्रार्थना थी जो प्रभु ने सिखाया था चेलों को। ये कोई प्रभु की प्रार्थना नहीं है।
प्रार्थना कोई स्पेशल नहीं होता या प्रभु ने सिखाया है या प्रार्थना का कोई विशेष रूप नहीं होता। प्रार्थना प्रार्थना होता है, चाहे छोटा बच्चा करे, बड़ा बच्चा करे, या माँ करे, बाप करे, कोई भी करे, या बुजुर्ग करे, या अनपढ़ करे, या पढ़ा लिखा करे, प्रार्थना प्रार्थना होता है। तो ये जो प्रार्थना था ये प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया था। तो ये चेलों की प्रार्थना थी, हमें नहीं करना है ये प्रार्थना। हमें प्रभु यीशु मसीह के लिए जो प्रार्थना करना है, प्रभु परमेश्वर के लिए जो प्रार्थना करना है, वह हमारे दिल से, हमारे मन से निकलता है। और कौन-कौन सी बातों के लिए, किसके लिए प्रार्थना करना है, आज हम देखते हैं। दोस्तों, जैसे कि हम bible से देखते हैं, उसमें प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा है, मत्ती पाँच का चौवालीस में यहाँ पे लिखा है किसके लिए हमें प्रार्थना करना है। सबसे पहले, परंतु मैं तुमसे यह कहता हूँ कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। सताने वालों के लिए प्रार्थना करना है, कोसना नहीं है, गाली नहीं देना, श्राप नहीं देना है, हमें उनके लिए प्रार्थना करने के लिए बोला गया है। तो ये प्रार्थना हमें करना है, सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए नहीं करना है एनी टाइम प्रार्थना। हमें अपने बैरियों के लिए, अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करना है कि प्रभु उन्हें आशीष दे, समझ दे, ताकि उन्हें बुद्धि दे, ताकि वे तुझे जान सके, पहचान सके। ये नहीं कि प्रभु उसे दंड दे, उसे मौत की सजा दे, उसे सत्यानाश कर, ऐसे प्रार्थना नहीं करना है। उसके लिए आशीष मांगना है, उसके लिए प्रार्थना करना है कि परमेश्वर तुझे बुद्धि ज्ञान दे बोल करके, ऐसे प्रार्थना करना है हमें। अब जैसे कि और प्रभु यीशु मसीह ने बताया मत्ती छः में, यहाँ पे लिखा हुआ है मत्ती छः का पाँच से हम आठ पद तक पढ़ेंगे। यहाँ पे आइए हम पढ़ें। यहाँ पे लिखा है कि जब तू प्रार्थना करे तो कपटियों के समान ना हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए आराधनालयों में सड़कों के मोड़ों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वे अपना प्रतिफल पा चुके। परंतु जब तू प्रार्थना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता जो गुप्त में है पर प्रार्थना कर, तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा। प्रार्थना करने के लिए कोई जगह नहीं मायने रखता है। आप अपने कमरे में यहाँ पे बंद हो करके प्रार्थना कर सकते हैं, अकेले रूम में जा करके प्रार्थना कर सकते हैं। फिर उसके बाद बोल रहा है यहाँ पे, प्रार्थना करते समय अन्य जातियों के समान बकबक ना करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, प्रभु की स्तुति हो, स्तुति हो, हालेलुया, हालेलुया, स्तुति, स्तुति, स्तुति। ये सब लोग आज कर रहे हैं कलीसिया में, लेकिन उनको पता नहीं है। अधिक बकबक करने से उन लोग सोचते हैं कि हमारी प्रार्थना सुन ली जाएगी, लेकिन प्रार्थना कैसे सुनी जाती है, किसकी सुनी जाती है, क्यों सुनी जाती है, ये सभी बातें आज bible से हम सीखेंगे। तो यहाँ पे हमें मना कर रहा है, बकबक करने के लिए मना कर रहा है यहाँ पे। इसलिए तुम उनके समान ना बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या-क्या आवश्यकता है।
हमारी आवश्यकता को छोड़ के हमें दूसरे के लिए प्रार्थना करना है। परमेश्वर जानता है हमारी आवश्यकताओं को और पूरा करेगा, हम उसकी इच्छा अनुसार पर चलेंगे तो। फिर उसके बाद लिखा है मत्ती उसका 21 और उसका 22 पद में लिखा है कि और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वह सब तुमको मिलेगा। तो विश्वास से हमें मांगना है प्रार्थना में, हमारा विश्वास अटूट रहना चाहिए। तो जो कुछ तुम मांगोगे, यानी कि गाड़ी, मोटर, बंगला, दौलत, धन दौलत, जॉब, है, मेहनत कुछ नहीं करना है, फोकट का परमेश्वर से हमें नहीं मांगना है ऐसे। विश्वास से मांगने के लिए यहाँ बोला गया है। तो क्या क्या चीज़ मांगना है हमें, हम bible से देखेंगे। यहाँ पे bible में जैसे कि मत्ती उसका 26 का 41 में क्या लिखा है, यहाँ पे हमें क्या चीज़ को मांगना है प्रार्थना में। जो कुछ भी मतलब क्या, जो कुछ भी मतलब हम क्या अपनी अभिलाषाओं को पूरी करने के लिए परमेश्वर के पास गिड़गिड़ाएंगे क्या, अपनी अभिलाषाओं को, सांसारिक अभिलाषाओं को पूरा करने के लिए। लेकिन यहाँ पे बोलता है प्रार्थना हमें क्यों करना है, हमें क्यों मांगना है परमेश्वर से, क्या क्या मांगना है। यहाँ पे बोलता है मत्ती छः छब्बीस उसका इकचालीस पद में लिखा है कि जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में ना पड़ो। इसलिए भी हमें प्रार्थना करना है। हमें परीक्षा में, परीक्षा में पढ़ने से पहले परमेश्वर से प्रार्थना करना है कि हमें परीक्षा में ना डाल प्रभु, ऐसे बोल करके। फिर आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दुर्बल है। आत्मा तुम्हारा स्वीकार कर लिया है प्रभु यीशु मसीह को, लेकिन शरीर दुर्बल है। शरीर के अनुसार तुम पाप कर सकते हो, शरीर तुम्हें धोखा दे सकता है, तुम्हारा मन तुमको धोखा दे सकता है। तो इसीलिए हमें प्रार्थना करना है। फिर परमेश्वर के वचन में यहाँ पे मरकुस 11 उसका 24-25 देखेंगे तो यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह फिर बोलते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम प्रार्थना करने करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया है और तुम्हारे लिए हो जाएगा। अगर हम किसी चीज़ के लिए, किसी बात के लिए, किसी के भलाई के लिए, किसी की अच्छाई के लिए प्रार्थना करते हैं तो समझ जाओ कि वो हो गया है। ऐसा सोच करके हमें अपना जीवन बिताना है, क्योंकि परमेश्वर वैसा कर देगा पूरा विश्वास के साथ। फिर उसके बाद लिखा है, और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो, यदि तुम्हारे मन में किसी के प्रति कुछ विरोध हो तो क्षमा करो, इसलिए कि तुम्हारा स्वर्गीय पिता तुम्हारे अपराध को क्षमा करे। तो जब तक हम हमारे मन में किसी के प्रति विरोधी आभास रखें, विरोध रखें और प्रार्थना कर रहे हैं तो हमारी प्रार्थना नहीं सुनी जाएगी। अगर हम किसी के प्रति, किसी के प्रति हमारे जीवन में, हमारे मन में विरोध है तो उसे क्षमा करना है ताकि परमेश्वर हमारी प्रार्थना सुन सके। उसके बाद हमें प्रार्थना करना है। फिर उसके बाद हम देखते हैं मरकुस उसका तेरह का तैंतीस पद में यहाँ पे क्या लिखा है? यहाँ पे लिखा है, देखो जागते रहो और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते हो कि वह समय कब आएगा। तो हमें कैसे जागना है? हमें प्रार्थना करते हुए अपने मसीही जीवन को जांचना, परखना है और देखना है। हमें प्रार्थना करते रहना चाहिए कि प्रभु यीशु मसीह का वो समय कब आएगा, हम नहीं जानते हैं। इसीलिए हमें प्रार्थना करना है और परमेश्वर से मांगना है कि मैं सिद्धता की ओर बढ़ते चले जाऊं। फिर हमें फिर क्यों प्रार्थना करना है? देखिए, और हमें इसलिए प्रार्थना करना है, जैसे कि लिखा है लूका 21 उसका 36 पद में हम देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है, इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो। क्यों प्रार्थना करना है भाई यहाँ पे? इसलिए प्रार्थना करना है क्योंकि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो। हम लोग सिर्फ क्या चीज़ के लिए प्रार्थना करते रहते हैं, मांगते रहते हैं सांसारिक अभिलाषाओं को पूरी करने के लिए, अपनी इच्छा को पूरी करने के लिए बस भीख मांगते रहते हैं परमेश्वर के पास। लेकिन हमें इसके लिए प्रार्थना करना है। देखिए यहाँ पे बता रहा है, आने वाली घटनाओं से बचने के लिए और मनुष्य के पुत्र यानी कि प्रभु यीशु मसीह के पास खड़े होने के योग्य बनने के लिए, सिद्ध बनने के लिए हमें प्रार्थना करना। फिर उसके बाद bible हमें यह भी सिखाती है, यहाँ पे फिलिप्पियों चार का छः में लिखा है, किसी, किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाएं। तो हमारा कोई भी बात हमें चिंता नहीं करना चाहिए, हमारा चिंता नहीं बढ़ना चाहिए, किसी भी बात में हमें चिंता नहीं करना चाहिए। परंतु लिखा है कि हर एक बात को निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा परमेश्वर के पास धन्यवाद के साथ उपस्थित किए जाए। धन्यवाद के साथ, चाहे चिंता भी नहीं, ठीक है प्रभु, इस दुख के लिए तेरा धन्यवाद, इस खुशी के लिए तेरा धन्यवाद, इस समय के लिए तेरा धन्यवाद, इस कर्जे के लिए तेरा धन्यवाद, इस मोड़ के लिए धन्यवाद, और इस खुशी के लिए और इस जश्न के लिए तेरा धन्यवाद। हर चीज़ों में धन्यवाद करना है परमेश्वर के सामने, किसी की बा-, किसी भी बात की चिंता नहीं करना है। यहाँ तो सिर्फ चिंता कर करके प्रार्थना करते रहते हैं, करते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, परमेश्वर जानता है कि हमें क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, तो हमें किसी भी बात की चिंता नहीं करना है, परंतु निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा परमेश्वर के पास उपस्थित किए जाएं। और यहाँ पे देखते हैं कुलुस्सियों, कुलुस्सियों चार का उसका दूसरा पद में लिखा हुआ है यहाँ पे कि प्रार्थना में लगे रहो और धन्यवाद के साथ उसमें जागृत रहो। प्रार्थना में लगे रहना है, प्रार्थना करते रहना है और धन्यवाद देते हुए उसमें जागते रहना है उस प्रार्थना में।
यानी कि उस प्रार्थना के अनुसार हमें काम भी करना है कि सिर्फ प्रार्थना कर दिए और चुपचाप हैं। ये तो वही बात हो गया कि एग्जाम में कुछ पढ़ के नहीं गए और टेबल में बैठे हैं और कुछ भी लिख करके आ गए और यहाँ प्रार्थना कर रहे हैं कि परमेश्वर तू पास करा दे, और प्रार्थना कर रहे हैं। लेकिन यहाँ जागृत रहने का अर्थ ये है कि जिस काम के लिए आप प्रार्थना करें हैं उसमें लगे रहें, तब परमेश्वर आपको सफल करेगा। अगर और हम देखें परमेश्वर के वचनों में तो यहाँ पे याकूब पाँच अध्याय उसका तेरह पद और चौदह पद और पंद्रह पद देखते हैं हम, प्रार्थना में कितना शक्ति है, पर प्रार्थना हमें क्या-क्या दे सकती है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है तेरह पद में, याकूब पाँच का तेरह से चौदह पंद्रह पद पर पढ़ेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है, यदि तुम में कोई दुखी है तो वह प्रार्थना करे, यदि आनंदित है तो वह स्तुति के भजन गाए। यदि तुम में कोई रोगी है तो कलीसिया के प्राचीनों को बुलाए और वे प्रभु के नाम से उस पर तेल मल कर उसके लिए प्रार्थना करे, और विश्वासी की प्रार्थना के द्वारा रोगी बच जाएगा और उस प्रभु उसको उठाकर खड़ा करेगा, और यदि उसने पाप भी किए हों तो उनकी भी क्षमा हो जाएगी। प्रार्थना का इतना पावर है। तो यहाँ पे जैसे बोला गया वैसे ही करना है हमें। अगर हम दुखी हैं तो प्रार्थना करना है, और आनंदित हैं तो हमें भजन गाना है परमेश्वर का। सिर्फ आनंदित रहते हैं तो परमेश्वर को भूल जाते हैं। कोई फंक्शन होता है, फेस्टिवल होता है, कुछ चीज़ मिल जाता है तो परमेश्वर को भूल जाते हैं, धन्यवाद नहीं देते हैं, गीत नहीं गाते हैं, भजन नहीं गाते हैं। लेकिन जब दुख की घड़ी आती है सामने, तब प्रभु प्रभु बोल करके मुंह लटकाए हुए आ जाते हैं मांगने के लिए, फिर से एक बार भिखारी बनने के लिए आ जाते हैं हम। हम इतने सेल्फिश हैं मनुष्य, प्रभु को दुख के समय सिर्फ याद करते हैं, सुख के समय याद नहीं करते हैं। इसलिए दाऊद कहता है कि मुझे इतना दे कि मैं तुझे भूल ना जाऊं। मतलब ज़्यादा देगा तो भूल जाएगा और कम देगा तो मैं तेरे सामने हर समय रहूँगा। इस प्रकार से दाऊद कहता है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे उसी बाजू में ही नीचे में लिखा हुआ है कि सोलह और सत्रह, सत्रह में भी यहाँ देखेंगे सोलह सत्रह को, वही याकूब पाँच का सोलह सत्रह को, इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो जिससे चंगे हो जाओ। अब देखिए फिर लिखा है नीचे में, धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है। अब देखिए यहाँ बोल रहा है कि एलिय्याह भी तो हमारे समान दुख सुख भोगी मनुष्य था और उसने गिड़गिड़ाकर प्रार्थना की और मेह न बरसे और साढ़े तीन सौ, अ, साढ़े तीन, तीन वर्ष तक भूमि पर मेह नहीं बरसा। फिर उसने प्रार्थना की और आकाश से वर्षा हुई और भूमि फलवंत हुई। तो यहाँ पे फिर से मतलब प्रार्थना की शक्ति को बता रहा है। हम एक दूसरे के पा-, एक दूसरे के लिए प्रार्थना करेंगे तो एक दूसरे के पाप क्षमा कर पाएंगे, एक दूसरे के पाप क्षमा हो जाते हैं। देखिए, और फिर उसके बाद लिखा है कि धर्मी जन के प्रार्थना से बहुत कुछ हो सकता है। तो इसलिए हमें प्रार्थना को मजाक नहीं लेना है, प्रार्थना को हंसी में नहीं लेना है या प्रार्थना को कमज़ोर नहीं समझना है।
प्रार्थना बहुत बलवंत है। दोस्तों, कभी-कभी हमारी प्रार्थनाएं रुक जाती है। क्यों रुक जाती है हम देखेंगे यहाँ पे। पहला पतरस उसका तीन का सात में लिखा है, वैसे ही हे पतियों तुम भी बुद्धिमानी से पत्नियों के साथ जीवन निर्वाह करो और स्त्री को निर्बल पात्र जानकर उसका आदर करो, यह समझकर कि हम दोनों जीवन के वरदान के वारिस हैं, जिससे तुम्हारी प्रार्थना रुक ना जाए। तो पति पत्नी का मन जब तक एक नहीं हो जाता, या लड़ाई रहेगा या ऊंच नीच रहेगा, तो और एक जन प्रभु को विश्वास करता है और एक जन, अ, बहुत कम करता है, इस प्रकार से ऊंचा नीचा विश्वास रहेगा तो उनकी प्रार्थनाएं रुक जाती हैं। यहाँ पे आदर करना है निर्बल पात्र जान करके स्त्रियों का, प्रभु की दासी का, और एक दूसरे के साथ अपना जीवन निर्वाह करना है एक वरदान समझ करके। और उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं पहला पतरस चार अध्याय उसका सात पद, यहाँ पे लिखा है कि सब बातों का अंत तुरंत होने वाला है। सब बातें का अंत होने वाला है तुरंत। लेकिन यहाँ बोल रहा है इसलिए संयमी होकर प्रार्थना के लिए सचेत रहो। हमें संयमी होकर के किसी भी बातों में संयमता बरतना है और प्रार्थना में सचेत रहना है। एनी टाइम प्रार्थना करना है और किस किस बातों के लिए प्रार्थना करना है जो आज हमें bible ने बताया, और bible हमें यही सिखाती है, यही सब बातें। दोस्तों, आज हमने सीखा कि प्रार्थना के कैसे कैसे गुण होते हैं, प्रार्थना किसके लिए करना चाहिए, प्रार्थना करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और प्रार्थना हम, हमें लगातार क्यों करना चाहिए। ये सभी बातें आज bible ने हमें बताया है, प्रभु यीशु मसीह ने हमें बताया, पवित्र आत्मा के द्वारा हमें स्मरण दिलाया है। तो प्रार्थना हमें क्या करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, किसके लिए करना चाहिए और लगातार प्रार्थना में बने रहना के लिए क्यों बोलता है bible, ये सभी बातों को आज हमने सीखा, जाना। और यह इसी प्रकार से नए नए वीडियो के साथ हम life show में आपके लिए लाते रहेंगे। और हमारा चैनल देखें, हमें व्हाट्सअप करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें ईमेल करें और जल्द ही हमारा वेबसाइट आने वाला है। आप हमसे जुड़े रहें, आपके लिए, जीवन के लिए, आपके, अ, आत्मिक जीवन के लिए, सत्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। हम फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेना चाहूँगा। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।